Hey guys, this is Ankit and I welcome you on the channel, and this is the recap of The Witcher Season one. So spoiler alert. कहानी को मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है ताकि रिकैप के साथ साथ इस वेब सीरीज से रिलेटेड आपके डाउट्स भी क्लियर हो जाए। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूले। सो फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, कहानी तीन टाइमलाइंस में चलती है। पहले टाइमलाइन में विचर के बारे में दिखाया जाता है, दूसरे टाइमलाइन में प्रिंसेस Cirilla को दिखाया जाता है, तो तीसरे टाइमलाइन में हम Yennefer के बारे में जानते हैं और इनकी स्टोरी अपने अपने टाइमलाइन में चलती है। कहानी की शुरुआत में हमें एक फाइट सीक्वेंस दिखाया जाता है जहां Geralt किकीमोरा नाम के मॉन्स्टर को मारता है। वैसे Geralt एक विचर है, मतलब म्यूटेंट हंटर, जो पैसों के लिए मॉन्स्टर्स का खात्मा करता है। Geralt ने जिस मॉन्स्टर को मारा था उसे लेकर Blaviken पहुंचता है और ऑल्डरमैन को ढूंढ रहा है जिसे वो ये मॉन्स्टर बेचना चाहता है। Blaviken में हमें पता चलता है कि आम लोग विचर्स को पसंद नहीं करते और उनके साथ बुरा सुलूक करते हैं। वहीं Geralt की मुलाकात रेनफ्री से होती है जो उसके साथ सही तरीके से बात करती है और फिर ऑल्डरमैन की बेटी मरिलका Geralt से कहती है कि उसके पिता को इस मॉन्स्टर की जरूरत नहीं है, उसके पिता ने किसी और मॉन्स्टर की मांग की थी। मरिलका फिर Geralt से कहती है कि वो उसके मास्टर से बात करे, शायद वो इस मॉन्स्टर के लिए पैसे देने को राजी हो जाए। Geralt मरिलका के साथ उसके मास्टर से मिलने पहुंचता है और उसकी मुलाकात मास्टर स्ट्रेगोबोर से होती है जो एक सॉर्सरर मतलब जादूगर है। स्ट्रेगोबोर को Geralt का मॉन्स्टर नहीं चाहिए, बल्कि वो चाहता है कि Geralt उसके लिए एक ह्यूमन मॉन्स्टर को मारे और वो मॉन्स्टर रेनफ्री है। स्ट्रेगोबोर कहता है कि रेनफ्री का जन्म सूर्य ग्रहण के दौरान हुआ था, जिसका मतलब है कि वो शापित है और वो पूरे मानव प्रजाति का अंत कर सकती है। स्ट्रेगोबोर ने रेनफ्री को मारने की बहुत कोशिश की पर वो बच गई और अब रेनफ्री स्ट्रेगोबोर को मारना चाहती है और स्ट्रेगोबोर चाहता है कि Geralt रेनफ्री को मारकर उसे और मानव प्रजाति को बचाए, जिसके बदले स्ट्रेगोबोर उसे पैसे देगा। पर Geralt कहता है कि वो सिर्फ मॉन्स्टर्स को मारता है और वो रेनफ्री को नहीं मार सकता। रेनफ्री फिर Geralt से मिलती है और उसे बताती है कि पहले वो प्रिंसेस हुआ करती थी, पर स्ट्रेगोबोर के आदमियों ने उसका रेप किया और उसकी सारी संपत्ति लूट ली और सरवाइव करने के लिए रेनफ्री को जो भी करना पड़ा उसने किया। रेनफ्री बताती है कि कुछ लोगों ने उसे बचाया और अब वो उनकी मदद से स्ट्रेगोबोर से अपना बदला पूरा करेगी। रेनफ्री चाहती है कि Geralt उसके लिए स्ट्रेगोबोर को मारे, पर Geralt ऐसा करने से इनकार कर देता है और वो रेनफ्री से कहता है कि अगर वो स्ट्रेगोबोर को मारती है तो लोग उसे भी मॉन्स्टर मानने लगेंगे और उसे Blaviken छोड़कर जाने की सलाह देता है। रेनफ्री Geralt से कहती है कि वो कल Blaviken छोड़कर चली जाएगी और दोनों रोमांटिकली इन्वॉल्व हो जाते हैं और Geralt को रेनफ्री सपने में एक लड़की के बारे में बताती है जो उसकी Destiny है, पर जब उसकी नींद खुलती है तो वो देखता है कि रेनफ्री जा चुकी है और वो उसे ढूंढने मार्केट जाता है। मार्केट में रेनफ्री के आदमी उसे बताते हैं कि मरिलका रेनफ्री के कब्जे में है और रेनफ्री चाहती है कि Geralt स्ट्रेगोबोर को मारे, पर वो ऐसा नहीं करता और यहाँ हमें one of the best sword fight sequence दिखाया जाता है और Geralt रेनफ्री के आदमियों को मार देता है। और यहाँ हमें पता चलता है कि फाइटिंग स्किल्स के अलावा Geralt के पास मैजिकल पावर्स भी है। Geralt रेनफ्री से कहता है कि वो मरिल्का को छोड़ दे और उसे Blaviken छोड़कर जाने को कहता है। रेनफ्री स्ट्रेगोवर को मारे बिना कहीं नहीं जाने वाली और यहाँ हमें Geralt और रेनफ्री के बीच गजब का फाइट सीक्वेंस देखने को मिलता है और ना चाहते हुए भी Geralt रेनफ्री को मार देता है। मरते वक्त रेनफ्री फिर से एक लड़की का जिक्र करती है जो Geralt की Destiny है और Geralt फिर वहां से चला जाता है। वहीं दूसरी तरफ प्रिंसेस Cirilla यानी Ciri को इंट्रोड्यूस किया जाता है जो Cintra राज्य की प्रिंसेस है और क्वीन कलांते और किंग ईस्ट की ग्रैंड डॉटर। Nilfgaard नाम का राज्य Cintra पे अटैक करने वाला है और क्वीन कलांते और किंग ईस्ट Cintra को डिफेंड करने के लिए फाइट करते हैं, जिसमें किंग ईस्ट की मौत हो जाती है। क्वीन कलांते बहुत बुरी तरह इंजर्ड है और वो अपने कासल में पहुंचती है और Ciri से कहती है कि Nilfgaard Cintra को कैप्चर कर रहे हैं, पर एक दिन Ciri Cintra पे राज करेगी। माउसेक जो Cintra का विजर्ड है वो निल्फगार्डियंस को रोकने की कोशिश करता है, पर आखिरकार निल्फगार्डियंस कासल में एंटर कर जाते हैं। क्वीन कलांते Ciri को Cintra से भागने के लिए कहती है, पर वो जाने से इनकार करती है और उसकी आवाज से आसपास की चीजें कांप उठती है और हमें पता चलता है कि Ciri के पास भी पावर्स है। क्वीन कलांते Ciri से कहती है कि वो Geralt ऑफ रिविया को ढूंढे क्योंकि वो Ciri की Destiny है। Nilfgaard ने Cintra पे अटैक इसलिए किया क्योंकि Nilfgaard को Ciri के पावर्स के बारे में पता है और वो उसे कैप्चर करना चाहते हैं। निल्फगार्डियन Cintra के सिटीजन्स को मार देते हैं और पूरे राज्य को डिस्ट्रॉय कर देते हैं और क्वीन कलांते कासल से कूदकर अपनी जान दे देती है। माउसेक Ciri को Cintra से भागने के लिए कहता है, पर Ciri Nilfgaard के एक सोल्जर के हाथ लग जाती है, जिसके बाद Ciri अपने पावर का इस्तेमाल कर उस सोल्जर के चंगुल से बच निकलती है। अभी तक Ciri के पावर्स के बारे में हमें यह पता चला है कि जब वो जोर से चीखती है तो आसपास की चीजें अनस्टेबल होकर या तो गिर जाती है या टूट जाती है। आगे हमें पता चलता है कि रेनफ्री Geralt को जिस लड़की के बारे में बता रही थी जो उसकी Destiny है, वो और कोई नहीं बल्कि Ciri है। Ciri Nilfgaardian से बचकर जंगल की तरफ भागती है, जहां उसकी मुलाकात एक लड़के से होती है जो उसकी मदद करता है। पर फिर Ciri को Cintra से कुछ लोग मिलते हैं और वो एक फैमिली के साथ रिफ्यूजी कैंप में रहने लगती है। वहीं दूसरी तरफ हमें Yennefer के बारे में दिखाया जाता है जिसकी स्पाइन ट्विस्टेड है, मतलब वो कुबड़ा है और कुछ लोग उसे परेशान कर रहे थे और अनजाने में वो अपने पावर का इस्तेमाल कर पोर्टल के जरिए आर्टूजा में the tower of the girl में पहुंच जाती है, जहां उसकी मुलाकात ईस्टेड से होती है, जो कहता है कि उसके इस तरह से पोर्टल का इस्तेमाल करने की वजह से Yennefer एक टारगेट बन चुकी है और टिसाया Yennefer को लेने आ रही है। और फिर ईस्टेड दूसरे एक स्पेशल पोर्टल के जरिए Yennefer को उसके घर पहुंचा देता है। फिर हम देखते हैं कि टिसाया दी व्रीज जो कि आर्टूजा की रेक्ट्रेस यानी मास्टर सॉर्सरर है, और वो Yennefer को उसके पिता से खरीद कर आर्टूजा ले जाती है। वैसे आर्टूजा एक एकेडमी है जहां मैजिक सिखाया जाता है। टिसाया ने Yennefer की ही तरह और भी लड़कियों को आर्टूजा लेकर आई है क्योंकि इन सब के पास केओस को शिफ्ट करने की एबिलिटी है और टिसाया इन सब को ट्रेन करती है ताकि ये बैलेंस और कंट्रोल के जरिए केओस को हैंडल करने में महारत हासिल कर ले, जिसके बाद इन्हें अलग अलग राज्यों में एज अ सॉर्सरर भेजा जाएगा ताकि ये सॉर्सरर्स उन राज्य में पीस और स्टेबिलिटी मेंटेन कर सके। Yennefer फिर ईस्ट्रेड से मिलती है और ईस्ट्रेड Yennefer की ट्रेनिंग में उसकी मदद करता है। टिसाया को पता चल जाता है कि Yennefer ईस्ट्रेड से मिल रही है और Yennefer चाहती है कि ईस्ट्रेड उसे स्पेशल पोर्टल को ओपन करना सिखाए। ईस्ट्रेड Yennefer को बताता है कि आर्टूजा को एल्व्स ने बनाया था और ह्यूमंस के पहले एल्व्स का ही राज हुआ करता था और एल्व्स ही असली जादूगर थे। और फिर ह्यूमंस आते हैं जिनका एल्व्स ने स्वागत किया और उन्हें मैजिक भी सिखाया, जिसके बाद ह्यूमंस ने एल्व्स का नरसंहार करना शुरू कर दिया और इस नरसंहार को ह्यूमंस ने the great cleansing का नाम दिया। ज्यादातर एल्व्स की इसमें डेथ हो गई और बचे हुए एल्व्स को छुप छुप कर जीवन व्यतीत करना पड़ रहा है। ईस्ट्रेड फिर Yennefer को स्पेशल पोर्टल ओपन करना सिखाता है और Yennefer पहले ही अटेम्प्ट में पोर्टल ओपन कर देती है, जिसे देख ईस्ट्रेड चौंक जाता है। Yennefer बताती है कि उसके असली पिता हाफ एल्फ थे और वो भी हाफ एल्फ है, जिसकी वजह से वो ऐसा कर पाई, और ये भी बताती है कि उसके हाफ एल्फ होने की वजह से ही वो कुबड़ा है। फिर हमें पता चलता है कि Yennefer को ईस्ट्रेड के पास टिसाया ने ही भेजा था ताकि Yennefer अपने इमोशन को कंट्रोल कर ईस्ट्रेड से वो फूल ला सके जिसका इस्तेमाल कर ईस्ट्रेड स्पेशल पोर्टल ओपन करता है। वहीं ईस्ट्रेड भी स्ट्रेगोवोर के लिए काम कर रहा है और ईस्ट्रेड स्ट्रेगोवोर को बताता है कि Yennefer हाफ एल्फ है। फिर हम देखते हैं कि Nilfgaardians उस कैंप साइट पे अटैक करते हैं जहां Ciri रह रही होती है और वो लड़का जिससे Ciri जंगल में मिलती है वो उसे वहां से बचाता है और उस लड़के का नाम दारा है और वो भी एक एल्फ है। वहीं दूसरी तरफ Geralt एक बार में होता है जहां उसकी मुलाकात Yaskier से होती है जो एक गायक है और बार में Geralt को एक डेविल को मारने का कॉन्ट्रैक्ट मिलता है और Yaskier भी Geralt के साथ जाता है। Blaviken में लोगों को मारने के बाद Geralt अब Butcher of Blaviken के नाम से जाना जाता है और Yaskier कहता है कि वो Geralt की इमेज को सुधार देगा। आगे हम देखते हैं कि Geralt जिस डेविल को पकड़ने आया था उसका नाम टॉर्क है और वो सिल्वन प्रजाति से बिलोंग करता है। टॉर्क और उसकी साथी Geralt और Yaskier को पकड़ लेते हैं और उन्हें फिलावेंड्रल, जो कि किंग ऑफ the elves है, उसके पास लाया जाता है। फिलावेंड्रल Geralt को बताता है कि ह्यूमंस ने the great cleansing में उसकी प्रजाति का नरसंहार कर दिया और उन्हें अपना राज्य छोड़कर जाना पड़ा। Geralt फिर फिलावेंड्रल से कहता है कि वो ये जगह छोड़कर कहीं और चले जाए और अपनी शक्ति बढ़ाए, वरना ह्यूमंस उन्हें भी मार देंगे। और Geralt फिलावेंड्रल को कॉन्ट्रैक्ट के सारे पैसे दे देता है। फिलावेंड्रल Geralt और Yaskier को छोड़ देता है और Yaskier एक सॉन्ग के जरिए Geralt की इमेज सुधारता है। आगे हम देखते हैं कि Geralt टिमेरिया पहुंचता है क्योंकि वहां वुकोडलाक प्रजाति का मॉन्स्टर ने आतंक मचा कर रखा हुआ है और टिमेरिया का किंग फोल्टिस्ट वहां की स्थिति को सुधारने के लिए कुछ नहीं कर रहा। Geralt की मुलाकात ट्रिस मेरीगोल्ड से होती है जो एक सॉर्सरर है और किंग फोल्टिस्ट के लिए काम करती है और ट्रिस Geralt से कहती है कि वो वुकोडलाक को ना मारे और बल्कि उसे बचाने के लिए कहती है ताकि ट्रिस वुकोडलाक को श्राप से मुक्त कर सके। Geralt को पता चलता है कि वो बीस्ट वुकोडलाक नहीं बल्कि एक स्ट्रिगा है और स्ट्रिगा जैसे बीस्ट श्राप से बनाए जाते हैं और किंग फोल्टिस्ट की बहन क्वीन एडा जो मर चुकी है उसकी बेटी ही ये स्ट्रिगा है जिसका जन्म एडा के मरने के बाद उसकी डेड बॉडी से हुआ है और ये स्ट्रिगा टिमेरिया की प्रिंसेस है और अपनी माँ एडा के कब्र में ही रहती है।
Geralt को लगता है कि एडा के भाई फोल्टेस्ट ने एडा का रेप किया और फिर उसे श्राप दिया, जिसकी वजह से प्रिंसेस का स्ट्रिगा के रूप में जन्म हुआ, पर फोल्टेस्ट इस बात से इनकार करता है। आगे Geralt को एडा के कमरे से किंग फोल्टेस्ट के दरबारी ओस्ट्रेट की स्मेल आती है और ओस्ट्रेट कन्फेस करता है कि वो एडा का लवर था और फोल्टेस्ट ने ही एडा का रेप किया और एडा को उसके खिलाफ कर दिया, जिसकी वजह से ओस्ट्रेट ने फोल्टेस्ट को श्राप दिया और एडा की बॉडी से स्ट्रिगा का जन्म हुआ। Geralt ओस्ट्रेट को एडा के कमरे में बांध देता है और प्रिंसेस को ऑस्ट्रेट के दिए हुए स्ट्रिगा के श्राप से मुक्त करने के लिए स्ट्रिगा को सुबह होने तक एडा के कब्र से बाहर रखना होगा। मतलब Geralt को स्ट्रिगा के साथ सुबह तक लड़ाई करनी पड़ेगी। स्ट्रिगा बाहर निकलकर ऑस्ट्रेट को मार देती है और फिर Geralt और प्रिंसेस के बीच धमाकेदार फाइट होता है और बहुत जद्दोजहद बाद Geralt प्रिंसेस को स्ट्रिगा के श्राप से मुक्त करवाता है और वो स्ट्रिगा फिर एक नॉर्मल लड़की में बदल जाती है, पर उसके अंदर अभी भी वो मॉन्स्टर बिहेवियर है और फिर प्रिंसेस Geralt पर हमला कर उसे बुरी तरह जख्मी कर देती है और ट्रिस Geralt को बचाने में कामयाब हो जाती है क्योंकि Geralt के घाव तेजी से भरते हैं और ट्रिस ने प्रिंसेस के देखभाल का भी इंतजाम कर दिया है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि Yennefer को एज अ सॉर्सरर एडन भेजा जाना था, पर क्वीन कलांते का राज्य Cintra आर्टूजा की कमेटी और उनके मैजिशियंस के खिलाफ है और उन्हें एल्फ से नफरत है। तो आर्टूजा की कमेटी से स्ट्रेगोवर यह कहता है कि ज्यों कि Yennefer हाफ एल्फ है तो Yennefer को Nilfgaard भेजा जाना चाहिए, क्योंकि Yennefer को Nilfgaard भेजकर Cintra को सबक सिखाया जाएगा और एडन में फ्रिंजला को भेजा जा रहा है। Yennefer को पता चलता है कि ईस्ट्रेड ने स्ट्रेगोवर को उसके हाफ एल्फ होने के बारे में बताया है, जिसके बाद Yennefer और ईस्ट्रेड में बहस होती है और ईस्ट्रेड Yennefer के फिजिकल कंडीशन के बारे में भला बुरा कहता है, जिसके बाद Yennefer आर्टूजा के आर्टिस्ट को उसे बिल्कुल ठीक करने को कहती है और बहुत ही दर्दनाक प्रोसीजर के बाद Yennefer बिल्कुल ठीक और बहुत सुंदर बन जाती है, मगर इस प्रोसीजर के बाद वो अब मां नहीं बन सकती। Yennefer अपने नए अवतार में कोर्टरूम में पहुंचती है और Yennefer को देख एडन का किंग फ्रिंजला को छोड़ Yennefer को एडन का सॉर्सरर सेलेक्ट करता है। आगे हम देखते हैं कि Yaskier Geralt को उसका बॉडीगार्ड बनकर Cintra चलने को कहता है, जहां क्वीन कलांते की बेटी पैवेता का स्वयंवर होने वाला है। वहां हमें पता चलता है कि पैवेता क्वीन कलांते और किंग रोगनर की बेटी है और किंग रोगनर के डेथ के बाद कलांते के पिता ने कलांते की शादी किंग ईस्ट से तय की, पर कलांते ने ईस्ट के मैरिज प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया। स्वयंवर में लॉर्ड अर्चन ऑफ आर्नवर्ल्ड पहुंचता है और वो पैवता से शादी करना चाहता है और पैवता भी लॉर्ड अर्चन, जिसे पैवता डूनी के नाम से पुकारती है, वो भी डूनी से शादी करना चाहती है, पर श्राप की वजह से डूनी की शक्ल हेजहॉग जैसी हो गई है और कलांते शादी के लिए तैयार नहीं है। डूनी बताता है कि उसने Cintra के किंग रोगनर की जान बचाई थी और पेमेंट के रूप में डूनी ने Law of Surprise मांगा था और अब वो Law of Surprise के तहत पैवता को मांगता है। तो पहले Law of Surprise की बात कर लेते हैं। इसके तहत जब एक आदमी दूसरे आदमी की जान बचाता है तो जिसकी जान बचाई गई है वो अपने प्रोटेक्टर को कोई एक वरदान दे सकता है, लेकिन वो वरदान क्या होगा उस वक्त दोनों को ही ये जानकारी नहीं होगी और ये वरदान कुछ भी हो सकता है।
और मोस्ट ऑफ the cases में वो वरदान जान बचाए गए आदमी की पहली संतान होती है। कलांते डूनी को मारने का ऑर्डर देती है, पर Geralt और king East law of surprise का रिस्पेक्ट करते हुए डूनी को बचाते हैं और यहाँ एक बेहतरीन फाइट सीक्वेंस दिखाया जाता है। डूनी फिर एक टर्म यूज करता है, whatever windfall he came home to find would be mine, जिसका मतलब यह है कि किंग रोगनर के घर पहुंचने के बाद उसे किसी एक ऐसी चीज का पता चले जो उसका है पर उसके बारे में उसे जानकारी ना हो, तो उस चीज पे डूनी का अधिकार होगा। और जब किंग रोगनर घर पहुंचता है तो उसे पता चलता है कि वो बाप बनने वाला है, तो as a child of surprise Pavetta पे डूनी अपना क्लेम कर सकता है। डूनी फिर कहता है कि जैसे ही उसे पता चलता है कि किंग रोगनर पिता बनने वाला है तो उसने अपने Law of Surprise को क्लेम करने के ख्याल को छोड़ दिया था, पर फिर डूनी और पैवेता को एक दूसरे से प्यार हो जाता है और इसलिए अब वो Law of Surprise क्लेम करना चाहता है। कलैंते डूनी को मारने की कोशिश करती है और पैवेता ये देख जोर से चीखती है और सभी बहुत दूर जा गिरते हैं और पैवेता के पावर से कोर्ट रूम के बीचों बीच एक बवंडर बन जाता है और Geralt अपने पावर का इस्तेमाल कर उस बवंडर को तोड़ता है। कलांते फिर कहती है कि पैवेता के ये पावर उसकी ग्रैंड मदर की गिफ्ट है और ये गिफ्ट कलांते को कभी नहीं मिले, पर पैवेता को ये पावर हासिल हुआ है और डूनी को पैवेता की Destiny मानकर कलांते डूनी और पैवेता की शादी के लिए मान जाती है और खुद भी किंग ईस्ट से शादी करने वाली है। हमें यह भी पता चलता है कि Ciri को उसके पावर्स उसकी माँ पैवेता से मिले हैं। कलैंथे के डूनी और पैवेता की शादी को अपनाने के बाद डूनी श्राप से मुक्त हो जाता है और इंसान के रूप में आ जाता है। डूनी Geralt को उसकी जान बचाने के लिए उसे रीपे करना चाहता है और उसे कुछ मांगने के लिए फोर्स करता है और ज्यों कि Geralt को Destiny पे विश्वास नहीं है तो वो कैजुअल वे में Law of Surprise ही मांगता है और फिर उसे पता चलता है कि पैवेता प्रेग्नेंट है, जिसके बारे में किसी को नहीं पता था और पैवेता की unborn baby Ciri as a child of surprise Geralt की Destiny बन जाती है और इसलिए पहले एपिसोड में क्वीन कलैंते Ciri को Geralt से मिलने को कहती है। माउसेक भी उस सभा में मौजूद था और Geralt और वो दोस्त है। माउसेक Geralt से कहता है कि पैवेता के पास प्राइमल पावर्स है और वो Cintra में रुककर पैवेता को उसके पावर्स को कंट्रोल करने में उसकी मदद करेगा। माउसेक Geralt को Cintra में रुकने को कहता है क्योंकि पैवेता का होने वाला बच्चा उसकी Destiny है, पर Geralt कहता है कि वो उस बच्चे को क्लेम नहीं करने वाला और वहां से चला जाता है। फिर हमें Ciri की स्टोरी दिखाई जाती है जहां वो बर्फीली जगह में है और विस्परिंग की आवाज सुन Ciri ब्रोकेलॉन फॉरेस्ट में चली जाती है जहां ड्रायड कबीले का राज चलता है और वो Ciri को पकड़ लेते हैं और दारा भी ड्रायड्स के हाथ लग जाता है। ड्रायड Ciri और दारा को ब्रोकेलॉन का स्पेशल पानी पीने को कहते हैं और पानी पीते ही अगर इनका इंटेंशन उस फॉरेस्ट और वहां के लोगों को नुकसान पहुंचाना है तो वो लोग मर जाएंगे और अगर उनका ऐसा कोई इंटेंशन नहीं है तो वो अपना सारा दुख और दर्द भूल कर वहां उनके साथ रह सकते हैं।
और Ciri के पानी पीते ही ड्रायाड्स को Ciri की सारी सच्चाई और उसके पावर्स के बारे में पता चल जाता है। वहीं Nilfgaard की आर्मी से उनका कमांडर कहीर Ciri को ढूंढ रहा है और हमें यह भी पता चलता है कि आर्टूजा एकेडमी से फ्रिंजिला अब Nilfgaard की सॉर्सरर है और उसने पता लगा लिया है कि Ciri ब्रोकिलन फॉरेस्ट में है और माउसेक भी उनके कब्जे में है। वहीं दूसरी तरफ Yennefer को एडन में काम करते हुए तीस साल गुजर चुके हैं और वो एडन की क्वीन कैलिस के साथ जा रही होती है और एडन के किंग ने असैसिन के जरिए क्वीन और उसकी बच्ची को मारना चाहता है क्योंकि क्वीन ने उसे बेटा नहीं दिया। और Yennefer क्वीन और उसकी बच्ची को बचाने की बहुत कोशिश करती है पर बचा नहीं पाती और फिर वो एडन छोड़ देती है और एक टाउन में अपने मैजिक के जरिए पैसे कमाने लगती है। पर फिर उस टाउन का मेयर अपने सिक्योरिटी गार्ड के साथ पहुंचता है और Yennefer को अपने घर में बंद कर देता है। आगे हम देखते हैं कि Yennefer को अब एक बच्चा चाहिए और जो कि आर्टुजा में फिजिकल ट्रांसफॉर्मेशन के बाद वो किसी बच्चे को जन्म नहीं दे सकती, तो वो अब इलाज की तलाश कर रही है ताकि वो माँ बन सके। आगे हम देखते हैं कि कहीर एक डॉपलर से मिलता है जो किसी का भी रूप ले सकता है और उसने माउसे का रूप ले लिया है और उसके चेहरे के साथ साथ उसके थॉट्स पे भी कब्जा कर लेता है और माउसेक को मार देता है। वहीं Geralt जिन की तलाश में है क्योंकि कुछ दिनों से उसकी नींद उड़ गई है और जिन से अपने इंसोम्निया का इलाज का विश मांगना चाहता है और Yaskier भी वहीं होता है। और फिर Geralt को एक बोतल मिलता है और खींचा तानी में उस बोतल का ढक्कन खुल जाता है, जिसके बाद Yaskier तो विश मांगता है और Geralt उसे तीसरा विश मांगने से रोकता है और Yaskier गुस्से में वो बोतल तोड़ देता है, जिसके बाद Yaskier की तबीयत खराब हो जाती है और वो खून की उल्टियां करने लगता है और Geralt उसे डॉक्टर के पास लेकर जाता है, जहां डॉक्टर बताता है कि Yaskier को मेडिकली ठीक नहीं किया जा सकता और मंत्रों की वजह से उसकी ये हालत हुई है और अगर जल्द से जल्द मंत्रों को नहीं तोड़ा गया तो Yaskier की मौत हो जाएगी। डॉक्टर उसे एक मैजिशियन का पता बताता है जो Yaskier की जान बचा सकता है और जब Geralt Yaskier को लेकर वहां पहुंचता है तो उसे वहां Yennefer मिलती है और यहाँ Geralt और Yennefer एक ही टाइमलाइन में आ जाते हैं। Geralt Yennefer को Yaskier की जान बचाने को कहता है और Yennefer Yaskier का इलाज करती है और बदले में Geralt को नहाते हुए Yennefer के सवालों के जवाब देने पड़ेंगे। Yennefer चाहती है कि Yaskier अपना तीसरा विश मांगे, जिसके बाद जिन आजाद हो जाएगा और फिर वो जिन को अपने बॉडी में कैद करने वाली है ताकि वो और भी पावरफुल बन सके। और Yennefer Geralt को अपने वश में कर लेती है और उस टाउन में जो भी Yennefer के खिलाफ है Geralt से उसकी पिटाई करवाती है। जब Geralt को होश आता है तो वो खुद को जेल में पाता है, जहां मेयर का सिक्योरिटी गार्ड Geralt की धुनाई करता है और उससे उसकी आखिरी ख्वाहिश पूछता है। तो Geralt कहता है कि उसकी आखिरी ख्वाहिश है कि तेरा सर फट जाए और उस गार्ड का सर फट जाता है और Geralt को पता चलता है कि Yaskier नहीं बल्कि वो उस जिन का मास्टर है और Geralt के हाथ में दो मार्क्स बन जाते हैं, मतलब दो विशेस।
तो जब Geralt और Yaskier के बीच बहस हो रही थी तो Geralt ने कहा था, I just want some damn peace, और Geralt को शांति दिलाने के लिए जिन ने Yaskier का मुंह बंद कर दिया। यह पहली विश थी। और जब गार्ड का सर फट जाता है तो वो उसकी दूसरी विश। Yennefer उस जिन को अपने अंदर रखकर और पावरफुल बनना चाहती है और Yaskier से उसका तीसरा विश मांगने को कहती है और उसके तीसरे विश मांगने के बाद भी कुछ नहीं होता और Yennefer जिन पे कंट्रोल नहीं कर पाती। Geralt वहां पहुंचता है और Yennefer को जिन को रिलीज करने के लिए कहता है, पर Yennefer नहीं मांगती। पर फिर Geralt ने पहले दो विशेस मांग लिए थे और फिर वो आखिरी विश मांगता है और उसके विश मांगते ही जिन Yennefer की बॉडी से निकल जाता है और फिर Geralt और Yennefer में फ्रेंडली आर्ग्यूमेंट होता है और फिर दोनों सेक्स करते हैं। वेल, फिर Geralt और Yennefer अपने अपने रास्ते निकल जाते हैं, पर बीच बीच में दोनों एक दूसरे से मिलते रहते हैं और उनका कार्यक्रम चलता रहता है। आगे हम देखते हैं कि बॉर्च नाम का ये इंसान अपने साथी टे और वेया के साथ Geralt से मिलता है और उसे बताता है कि किंग नीडामेर के माउंटेन पे ग्रीन ड्रैगन को देखा गया है और उसे मारने के लिए चार टीम्स बनाए गए हैं और जो भी इस ड्रैगन को मारेगा उसे ड्रैगन का खजाना तो मिलेगा ही, साथ ही एक राज्य भी दिया जाएगा। और बॉर्च चाहता है कि Geralt उसकी टीम ज्वाइन कर इस ड्रैगन को मारने में मदद करे। Geralt पहले तो मना कर देता है, पर जब उसे पता चलता है कि Yennefer भी दूसरे टीम से ग्रीन ड्रैगन को मारने के इस एक्सपीडिशन में जा रही है तो वो बॉर्च के टीम का हिस्सा बन जाता है और Yaskier भी उसके साथ जाता है। चार टीम्स में पहली टीम बॉर्च की है, दूसरी टीम ड्वार्फ्स की है, तीसरी टीम का नाम रिवर्स है और चौथे टीम में Yennefer और एक नाइट है। चारों टीम ग्रीन ड्रैगन को मारने के एक्सपीडिशन शुरू करते हैं और Yennefer के साथ ही नाइट को दूसरे टीम का मेंबर मार देता है। Yennefer Geralt से कहती है कि उसने सुना है कि उस ग्रीन ड्रैगन को मारकर उस ड्रैगन से वो अपना इलाज कर सकती है ताकि वो माँ बन सके, इसलिए वो इस एक्सपीडिशन पे आई है। वहीं बॉर्च की टीम ड्वार्फ्स के बताए हुए शॉर्टकट रास्ते से जाते हैं और बॉर्च माउंटेन से गिर जाता है और उसके साथ टेया और वेया भी माउंटेन से गिर जाते हैं। Yennefer और Geralt एक गुफा में पहुंचते हैं और देखते हैं कि ग्रीन ड्रैगन मर चुकी है और वो अपने अंडे को प्रोटेक्ट कर रही थी और वहाँ टेया और वेया भी मौजूद होते हैं। और फिर हम एक गोल्डन ड्रैगन को देखते हैं जो उस अंडे को प्रोटेक्ट कर रहा है और बॉर्च वो गोल्डन ड्रैगन है और उस अंडे के बच्चे का पिता भी। गोल्डन ड्रैगन्स बहुत रेयर होते हैं और इनके पास इंसानों का रूप लेने के पावर्स होते हैं और बॉर्च ने ड्रैगन बनकर ही टेया और वेया को बचाया था। बॉर्च बताता है कि अंडे को मूव नहीं किया जा सकता तो इसलिए अंडे को वहीं रखना पड़ा। और जब उसे पता चला कि किंग ने टीम बनाई है ग्रीन ड्रैगन को मारने के लिए तो वो भी टीम बनाकर शामिल हो गया और Geralt को रिक्रूट किया ताकि बाकी टीम मेंबर्स को रोका जा सके और अंडे को बचाया जा सके। Geralt और Yennefer अंडे को बचाते हैं और दूसरे टीम्स को ठिकाने लगाते हैं। गोल्डन ड्रैगन्स के पास इंसानी रूप लेने के साथ साथ वो पास्ट और फ्यूचर भी देख सकते हैं। और फिर बोर्च Yennefer को बताता है कि Geralt ने Yennefer को बचाने के लिए जिन से ये विश मांगा था कि वो Yennefer को खोना नहीं चाहता, जिसकी वजह से उसकी जान बची।
और Yennefer को ऐसा लगता है कि उसके अंदर Geralt के लिए फीलिंग्स उसकी इच्छा से नहीं बल्कि जिन की वजह से है। बॉर्ज फिर Yennefer से कहता है कि वो कभी माँ नहीं बन सकती और Geralt ना चाहते हुए भी Yennefer को खो देगा, जिसके बाद Yennefer वहां से चली जाती है। Yennefer के जाने के बाद Geralt बहुत गुस्सा हो जाता है और Yaskier को भला बुरा कहता है, जिसके बाद Yaskier भी Geralt को छोड़कर चला जाता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि डोपलर माउसेक के रूप में ब्रोकिलन फॉरेस्ट पहुंचता है और Ciri और डारा उसके साथ जाते हैं, पर माउसेक के अजीबोगरीब हरकत के बाद Ciri को पता चल जाता है कि वो माउसेक नहीं है और माउसेक मर चुका है। Ciri डोपलर पे दारा के सिल्वर के बने खंजर से वार करती है और डोपलर को सिल्वर से बनी चीजों से ही नुकसान पहुंचाया जा सकता है और फिर Ciri और दारा दोनों अलग हो जाते हैं। कहीर Ciri को पकड़ लेता है और उससे कहता है कि वो उसे नुकसान नहीं पहुंचाने वाला और उसकी Destiny पूरी करने में उसकी मदद करने वाला है और व्हाइट फ्लेम ने उसे और Ciri को एक साथ लाया है, पर व्हाइट फ्लेम के बारे में अभी तक कुछ दिखाया नहीं गया है। आगे हमें पता चलता है कि डोपलर ने Ciri का रूप ले लिया था और कहीर ने Ciri के जगह डोपलर को उठा लाया है। डोपलर फिर कहीर पे अटैक करता है क्योंकि कहीर ने उससे Ciri की सच्चाई छुपाई थी और फिर वहां से भाग निकलता है। फिर हम देखते हैं कि डोपलर ने Ciri को बांध दिया था और दारा उसे छुड़ाता है और फिर दोनों में आर्ग्यूमेंट होता है और दारा उसे छोड़कर चला जाता है। आगे हम देखते हैं कि फ्रिंजिला कहीर से व्हाइट फ्लेम के बारे में बात कर उसे मोटिवेट करती है और कहती है कि Ciri अगर इन सब की चाबी है तो कहीर कमिश्नर है। जिसके बाद कहीर अपनी आर्मी को इकट्ठा करने को कहता है और एक स्लोगन कहता है, the end of the sword and the axe is nigh. जैसा कि मैंने बताया था कि the Witcher की स्टोरी तीन टाइमलाइंस पे चल रही है, जहां Geralt और Yennefer के टाइमलाइंस मिल चुके हैं, पर Ciri की टाइमलाइन अभी भी Geralt और Yennefer से अलग है। अभी तक Geralt की जो टाइमलाइन दिखाई जा रही थी उस टाइमलाइन से बारह साल बीत चुके हैं और वो अब उस टाइमलाइन पे पहुंच चुका है जब Nilfgaard Cintra पे अटैक करने वाला है। Geralt निल्फगार्डियंस की आर्मी को Cintra की ओर बढ़ते हुए देखता है और उसे Destiny पे भरोसा होने लगता है और वो Cintra माउसेक से मिलने पहुंचता है। माउसेक उसे बताता है कि उसका चाइल्ड ऑफ सरप्राइज एक लड़की है जिसका नाम Ciri है और पैवता और डूनी का जहाज समुद्र में खो गया है और उन्हें लगता है कि दोनों मर चुके हैं। Geralt Ciri को अपने साथ ले जाना चाहता है ताकि वह उसे सुरक्षित रख सके, पर माउसेक बताता है कि कलैंथे Cintra और Ciri की Nilfgaard से रक्षा करने में सक्षम है। कलैंथे को Geralt के आने की खबर हो जाती है और वो अपने नाइट्स को भेजती है Geralt को मारने के लिए, पर माउसेक पोर्टल बनाकर Geralt को वहां से ले जाता है और कलैंथे के सामने लाता है। कलैंथे किसी भी हाल में Ciri को Geralt के साथ नहीं भेजने वाली और वो कहती है कि वो निल्फगार्डियंस का सामना कर सकती है और Ciri को सुरक्षित रख सकती है। माउसेक फिर कलैंथे से कहता है कि उन्हें Law of Surprises को मानना ही पड़ेगा और Destiny से बचा नहीं जा सकता, और क्वीन कलैंथे Ciri को Geralt के साथ भेजने के लिए राजी हो जाती है। कलैंथे Geralt के साथ दूसरी लड़के को Ciri बनाकर भेज रही थी, पर Geralt को इसका पता चल जाता है और वह कलैंथे को कन्फ्रंट करता है, पर कलैंथे अपनी बात पे अड़ी रहती है कि वो Destiny को नहीं मानती और Ciri को उसके साथ भेजने वाली नहीं है।
और फिर किंग ईस्ट वहां आ जाता है और Geralt को बंदी बना लेता है। आगे हम देखते हैं कि Yennefer ईस्ट्रेड से मिलने नजैर नाम के राज्य में पहुंचती है और ईस्ट्रेड वहां कोई एक्सप्लोरेशन कर रहा है जिसे Nilfgaard ने फंड किया है। Yennefer ईस्ट्रेड के साथ रहना चाहती है, पर ईस्ट्रेड Yennefer के प्रपोजल को रिजेक्ट कर देता है। वहां Yennefer की मुलाकात विल्गेफोर्ड से होती है, जो Yennefer को बताता है कि Nilfgaard सॉर्सरर्स को अपनी आर्मी में भर्ती कर रहा है और वो Yennefer को उसके साथ आर्टूजा चलने को कहता है, जहां उसे और टिसाया को उसकी जरूरत है। आर्टूजा पहुंचने के बाद Yennefer को पता चलता है कि टिसाया ने उसे नहीं बुलाया और फिर वो टिसाया से मिलती है और फिर आर्टूजा के कमेटी की मीटिंग शुरू होती है और ट्रिस भी आई हुई है इस मीटिंग में। टिसाया, विल्गेफोर्ज, ट्रिस और कुछ सॉर्सरर्स का मानना है कि उन्हें निल्फगार्डियंस को रोकना चाहिए और Cintra की मदद करनी चाहिए, क्योंकि Cintra को हासिल करने के बाद Nilfgaard पूरे कॉन्टिनेंट पर अटैक करने वाले हैं। पर तभी Nilfgaard की तरफ से फ्रिंजिला भी वहां आती है और वो कमेटी से कहती है कि वो सिर्फ Cintra पे अटैक करने वाले हैं और उनके नए किंग एमिर के संरक्षण में पूरी दुनिया को प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जाएगा। Cintra हमेशा से ही आर्टूजा एकेडमी के खिलाफ था और फ्रिंजिला की दलील सुनने के बाद कमेटी ये डिसाइड करते हैं कि वो Cintra के प्रोटेक्शन के लिए नहीं जाएंगे। टिसाया फिर Yennefer से कहती है कि विल्गेफोर्ड्स और कुछ सॉर्सरर्स निल्फगार्ड्स को रोकने जा रहे हैं और वो Yennefer से रिक्वेस्ट करती है कि वो भी उनका साथ दे। आगे हम देखते हैं कि जिस वक्त निल्फगार्डियंस ने Cintra पे अटैक किया था उस वक्त Geralt Cintra के ही कैद में था और जब कैलांते बुरी तरह घायल थी उस वक्त उसने माउसेक को कहा था कि वो Geralt को आजाद कर Ciri को उसके हवाले कर दे, पर जब तक माउसेक Geralt के पास पहुंचता है तब तक Geralt कैद से भाग निकला था। और फिर कैलांते Ciri को Geralt ऑफ रिविया को ढूंढने के लिए कहती है और माउसेक से कहती है कि वो Ciri को Cintra से बाहर निकाले और आगे की Ciri की स्टोरी तो हमें पता ही है। कलांते जब अपने कासल से कूद कर अपनी जान देती है तो वो Geralt के पास ही जा गिरती है, जिसके बाद Geralt Ciri को ढूंढने ऊपर जाता है कि तभी वो Nilfgaard के एक सोल्जर से Ciri के बारे में पूछता है और वो सोल्जर बताता है कि सबको मार दिया गया है, किसी को भी बख्शा नहीं गया। वहीं दूसरी तरफ Ciri के प्रेजेंट टाइमलाइन में हम देखते हैं कि दारा से अलग होने के बाद Ciri एक टाउन में पहुंचती है जहां एक औरत उसकी मदद करना चाहती है, पर Ciri उसी का घोड़ा चुराकर स्केलिगा के लिए रवाना होती है और रात में उसे Cintra से कुछ दोस्त मिलते हैं और अब वो उसके खिलाफ है क्योंकि कैलेंथे की वजह से उन सब की फैमिली मारी गई और वो Ciri को पकड़ के Nilfgaard के हवाले करने वाले हैं कि तभी Ciri एक प्रोफेसी कहती है, the end of the sword and the axe is nigh, और ये वही प्रोफेसी है जो कहीर ने भी कही थी, जिसके बाद Ciri जोर से चीखती है और बेहोश हो जाती है और जब उसे होश आता है तो उसके सामने वो औरत थी जिसका घोड़ा चुराकर वो भागी थी और जो लोग उसे पकड़कर Nilfgaard के हवाले करने वाले थे वो सभी Ciri के पावर्स की बदौलत इधर उधर छिटक कर मर जाते हैं। वो औरत Ciri को अपने साथ अपने घर ले जाती है और उसके साथ ही उसकी बेटी बनकर रहने को कहती है। फिर हम देखते हैं कि Cintra से निकले हुए Geralt को सात दिन हो गए और अब Geralt, Ciri और Yennefer एक ही टाइमलाइन में पहुंच जाते हैं।
रास्ते में Geralt को एक आदमी दिखता है जो Nilfgaardians द्वारा मारे गए लोगों को दफना रहा होता है और Geralt उसे घर जाने के लिए कहता है, पर वो नहीं मानता और नेकर्स नाम के बहुत से मॉन्स्टर वहां आ जाते हैं और इनके काटने से इंसान की मौत हो जाती है। फिर Geralt सारे नेकर्स को मारकर उस आदमी की जान बचाता है, पर उनमें से एक नेकर्स ने उसे काट लिया था और Geralt बेहोश हो जाता है। आगे हम देखते हैं कि Cintra पे कब्जा करने के बाद Nilfgaardian सॉर्डन की तरफ बढ़ रहे हैं और फिर वहां से पूरे नॉर्थ पे कब्जा करने वाले हैं। और Yennefer, टिसाया, ट्रिस और विल्गेफोर्ट्स और कुछ सॉर्सरर्स के साथ सॉर्डन जा रही है Nilfgaardians को रोकने के लिए। सॉर्डन के बचे कुछ निवासी एक कासल में आ गए हैं जहां सभी सॉर्सरर्स भी पहुंचते हैं और सभी मिलकर जंग की तैयारियों में जुट जाते हैं ताकि Nilfgaardians को नॉर्थ पे अटैक करने से रोका जाए। कहीर को पता चल जाता है कि आर्टूजा से कुछ सॉर्सरर्स सॉर्डन के कासल को प्रोटेक्ट कर रहे हैं ताकि वो Nilfgaard को रोक सके, पर फ्रिंजिला कहती है कि उनके पास भी सॉर्सरर्स है जो कोई भी नियम नहीं मानते और डार्क मैजिक का इस्तेमाल करते हैं, तो उन्हें डरने की जरूरत नहीं है। और कहीर अपनी आर्मी को सॉर्सरर्स का सामना करने को भेजता है। वहीं फ्रिंजिला अपने एक सॉर्सरर को एक बॉक्स के साथ सॉर्डन के कासल भेजती है और वो सॉर्सरर धुंध की आड़ में Nilfgaard के सोल्जर्स को कासल की तरफ बढ़ाता है और सभी सॉर्डन निवासी और सॉर्डन में इकट्ठा हुए सॉर्सरर्स Nilfgaardians का सामना करते हैं। विल्गेफोर्ट्स कहीर से लड़ने पहुंचता है पर उसके सामने टिक नहीं पाता और बुरी तरह घायल हो जाता है। फ्रिंजिला फिर अपने पावर्स का इस्तेमाल कर Nilfgaardians को कासल के अंदर भेजती है और टिसाया फ्रिंजिला को समझाने पहुंचती है, पर फ्रिंजिला टिसाया पर अटैक कर देती है। Nilfgaardians एक एक कर सॉर्सरर्स को मार रहे होते हैं और फ्रिंजिला ने जो बॉक्स दिया था उसमें कीड़े होते हैं जो सॉर्सरर्स और सॉर्डन के निवासियों को कानों में चले जाते हैं, जिसके बाद फ्रिंजिला उन पर कंट्रोल कर उस कासल पे ही अटैक करवाती है और एक सॉर्सरर Yennefer को चाकू मार देती है। फिर हम देखते हैं कि विल्गेफोर्ट्स को होश आता है और वो अपने ही साथी सॉर्सरर को मार देता है। अब इसके कान में भी वो कीड़े गए हैं या दूसरा कोई मैजिक है, ये तो अगले सीजन में ही पता चलेगा। आगे हम देखते हैं कि टिसाया बुरी तरह इंजर्ड है और वो Yennefer से इस कॉन्टिनेंट को बचाने के लिए कहती है और कहती है कि यही उसकी लेगेसी है और उसे अपने अंदर के सारे केओस को बाहर निकालने को कहती है। Yennefer फिर कासल में लगे आग को अपने अंदर अब्जॉर्ब कर पूरी शक्ति का इस्तेमाल करती है और पूरे जंगल को आग लगाकर Nilfgaardians का खात्मा कर देती है, पर अपने कंट्रोल से उस आग के रास्ते में आए सॉर्सरर्स को कुछ भी नहीं होने देती। Yennefer के हाफ एल्फ होने के कारण वो दूसरे सॉर्सरर्स से ज्यादा पावरफुल और केओस को अच्छी तरह कंट्रोल कर सकती है। टिसाया फिर Yennefer को ढूंढ रही होती है पर उससे Yennefer का कुछ पता नहीं चलता। वहीं Geralt को जब होश आता है तो वो खुद को उस आदमी के गाड़ी में पाता है जिसकी उसने जान बचाई थी। Geralt को उसके बचपन की यादें आती है और हमें पता चलता है कि उसकी माँ भी एक सॉर्सरर थी जो बचपन में उसे छोड़कर चली गई थी। फिर हम देखते हैं कि रास्ते में वो आदमी आराम करने के लिए रुकता है जहाँ एक औरत Geralt का इलाज करती है और वो औरत Geralt की माँ विसेना है और उसने Geralt को विचर बनाने के लिए उसे वेसमीर के दरवाजे के बाहर छोड़कर चली गई थी और वेसेमीर ने Geralt को विचर बनाया।
Geralt फिर बहुत गुस्सा हो जाता है और जानना चाहता है कि विसेना ने ऐसा क्यों किया, पर विसेना बिना कोई जवाब दिए वहां से चली जाती है। Geralt को जब होश आता है तो उसकी माँ वहां नहीं होती, पर उसके जख्म भर चुके थे और वो आदमी उसे अपने घर ले जाता है। वहीं Ciri सपने में Geralt को Yennefer को पुकारते हुए देखती है और कलांते Ciri को उसकी Destiny को ढूंढने के लिए कहती है और Ciri उस घर से निकलकर भाग जाती है। फिर हमें पता चलता है कि Ciri जिस घर में थी वो उसी आदमी का घर है जिसने Geralt को बचाया है, और Geralt उस औरत को कहते हुए सुनता है कि उसे जंगल में एक लड़की मिली, मतलब the girl in the woods. और ये सुनते ही Geralt जंगल की तरफ भागता है जहां वो Ciri को उसके तरफ आते हुए देखता है और दोनों एक दूसरे से मिलते हैं और फाइनली दोनों की Destiny फुलफिल होती है। जिसके बाद Ciri Geralt से Yennefer के बारे में पूछती है और यहीं The Witcher का पहला सीजन खत्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। आगे आने वाले वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें।